ASSALAM U ALAIKUM, अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आज से डेढ़ साल पहले मैंने आपके साथ शेयर किया चिकन रेशा bun kabab, जिसकी रेसिपी पूरे यूट्यूब पे काफ़ी वायरल हुई। तो आज मैं आपके साथ कराची का एक और अनोखा bun kabab, शामी लिपटा bun kabab. ये bun kabab अंडे में मुकम्मल तौर पे लिपटा हुआ होता है और जिसको anday wala bun kabab पसंद है उसके लिए तो जी ये बहुत ही मज़ेदार किस्म का bun kabab है। अगर आपने कभी खाया है कराची में तो मुझे ज़रूर बताएं कमेंट में, नहीं खाया तो फिर ये रेसिपी आपके लिए बड़ी मज़ेदार होने वाली है, मिस नहीं करनी है। रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। रेसिपी पसंद आया चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। स्टार्ट करेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे bun kabab के लिए हम शामी टिक्की बनाएंगे। तो इसके लिए मेरे पास डेढ़ कप बॉयल की हुई चने की दाल है। चने की दाल में मैंने थोड़ी सी हल्दी और वन फोर टी स्पून नमक और दो अदद तेज़ पत्ते छोटे साइज़ के और दो बड़ी इलायची डाल के मैंने चने की दाल को बॉयल कर लिया है। जब चने की दाल बॉयल हो जाए तो गरम मसाला निकाल लेंगे, उसको साइड पे रखेंगे। इसके अलावा दो मीडियम साइज़ के हमें बॉयल किए हुए आलू चाहिए होंगे। तो यहाँ पे ये हमारे पास बॉयल किए हुए आलू हैं। अब हमें यहाँ पे चॉपर चाहिए होगा और कुछ यहाँ पे मेरे पास हरा मसाला है। तो मेरे पास आधी गड्डी हरा धनिया है और तीन से चार जितनी भी आपने हरी मिर्चें डालनी है उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। मैं इसमें तीन डाल रही हूँ और इसके अलावा एक मीडियम साइज़ की प्याज है, इसको चार हिस्सों में हमने काट लिया और इसको हमने सबसे पहले करना है चॉप, ताकि ये सारी चीज़ें बारीक हो जाएं। तो ये सारी चीज़ें देखें हमारे पास चॉप होकर आ गई हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ। ये बिल्कुल बारीक हमने इस तरह से करनी है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे जो बॉयल की हुई चने की दाल मैंने आपको दिखाई थी, ये हम इसमें डाल देंगे और फिर इस दाल के साथ इसको कर लेंगे चॉप। तो ये देखें ये दाल भी हमारे पास चॉप होकर आ गई है। इसको बिल्कुल बारीक हमने पीसना है। मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखें ये बिल्कुल इस तरह का हमारे पास पेस्ट तैयार होना चाहिए दाल का। ये हो गया है। इसके बाद हम क्या करेंगे, हमारे पास जो बॉयल किए हुए आलू थे इनको हम ग्रेट करके इसमें डालेंगे। आप चाहें तो मैश करके भी डाल सकते हैं, लेकिन आप ग्रेट करके डालेंगे तो क्या होगा कि इसमें चंक्स वगैरह रहने का चांस नहीं होता है। अब मसाले डालेंगे। हाफ़ टेबल स्पून कुटा हुआ धनिया और हाफ़ टेबल स्पून कुटा हुआ ज़ीरा और हाफ़ टी स्पून हम इसमें डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर, हाफ़ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च और हाफ़ टी स्पून नमक। नमक हमने दाल बॉयल करते हुए भी डाला था, तो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और हाफ़ टी स्पून पिसा हुआ गरम मसाला डाल के इन सारी चीज़ों को अच्छा सा मिक्स कर लेंगे और यहाँ पे जी हमारे पास kabab का मसाला तैयार हो जाएगा। इसके बाद हमने क्या करना है, हाथों में चाहे तो थोड़ा सा पानी लगा लें, चाहे तो थोड़ा सा ऑयल लगा लें और इसके बाद हम kabab की टिक्की बनाएंगे। वैसे तो आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा साइज़ रख सकते हैं, लेकिन आपने अगर bun kabab खाए होंगे ठेले वाले के तो उनकी जो शामी होती है बहुत छोटी छोटी सी होती है। हम भी छोटे छोटे से ही बनाएंगे, ज़्यादा बड़े साइज़ के नहीं बनाएंगे। अब देखें ये मिक्सचर कितना ज़बरदस्त है, ये टूट नहीं रहा, भुरभुरा नहीं हो रहा। तो इस तरह का मसाला तैयार होना चाहिए। तो यहाँ पे देखें ये हमारे पास शामी टिक्की तैयार हो गई है और इस तरह से हम बाकी की सारी भी तैयार कर लेंगे। और ये देखें काफ़ी सारी हमारे पास शामी टिक्की तैयार हो गई है। अब बहुत सारे लोगों का सवाल होगा कि इसमें आलू है तो हम इसको फ्रीज़ नहीं कर सकते। देखें आलू कम है, हमने इसमें दाल भी डाली है तो ये दाल के साथ मिक्स हुए हुए हैं, तो आप इसको आराम से फ्रीज़ कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होंगे। तो इसको हम साइड पर रखेंगे। यहाँ पर चटनी तैयार करेंगे। चटनी के लिए आधी गड्डी पुदीना, आधी गड्डी हरा धनिया, दो अदद हरी मिर्चें, या फिर आपको ज़्यादा स्पाइसी चटनी चाहिए तो आप तीन भी डाल सकते हैं। हाफ़ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून साबित सफ़ेद ज़ीरा और ये तीन से चार जवे हम डाल देंगे लहसुन के। इन सारी चीज़ों को हमने ग्राइंडर में डालना है, लेकिन यहाँ पे आधा कप मैंने लिया है गाढ़ा इमली का रस। सिंपल आपने टू टेबल स्पून इमली लेनी है, आधा कप पानी में भिगो के रख दें तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए। उसके बाद बीज निकाल लें और छान लें और ये हमारे पास पानी तैयार हो जाएगा इमली का। तो बस ये सारी चीज़ें हम डाल देंगे ग्राइंडर में और जो इमली का रस तैयार किया है ये भी हम इसमें डालेंगे, इसको ग्राइंड करेंगे और ये पुदीने वाली ख़ास चटनी जो ठेले पे आपको मिलती है वो तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे देखें जी ये पुदीने की हरी चटनी तैयार हो चुकी है। बहुत सारे लोग दही वाली भी बनाते हैं, लेकिन जो रेसिपी मैं आपको दे रही हूँ वो लोग इमली की बनाते हैं। तो यहाँ पे देखें ये चटनी तैयार है, बस इसको हम साइड पे रखेंगे। अब हमने क्या करना है, बंद kabab के लिए कुछ और चीज़ें चाहिए होंगी। थोड़ी सी बंद गोभी ली है, एक मीडियम साइज़ की प्याज ली है, बिल्कुल बारीक काटना है, इसको मिक्स करना है और ये सलाद हमारे पास तैयार होगा। ये सिंपल सी चीज़ें इसमें जाती हैं, इसको भी हम साइड पे रखेंगे। इसके अलावा हमें दो अदद चाहिए होंगे अंडे और हम इसमें आधी चॉप की हुई प्याज डालेंगे और दो से तीन हरी मिर्चें जाएंगी। इसके अलावा हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया, एक चुटकी हम इसमें डाल देंगे नमक और इसको मिक्स करेंगे। अच्छा अच्छा मैंने जहाँ का bun kabab खाया था उनका अंडा प्लेन होता है, लेकिन हम घर में बना रहे हैं, थोड़ा सा मैं इसको और मज़ेदार बना रही हूँ। ये सब्जियाँ डाल के इससे ये bun kabab और मज़ेदार हो जाएगा। इसको मिक्स करेंगे, इसको साइड पर रखेंगे। इसके अलावा हमें एक और अंडा चाहिएगा, तो इस रेसिपी में हमने टोटल तीन अंडों का इस्तेमाल किया है। इस वाले अंडे को हमने इतना फेंटना है कि ये थोड़ा सा झाग की शक्ल में आ जाए। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर है तो उससे भी करेंगे तो आसानी से हो जाएगा, लेकिन ये वैसे ऐसे भी हो जाएगा। तो ये देखें बस इतना ही हमने इसको फेंटना है। आप देखें ये बिल्कुल झाग बन गया है। दूसरी तरफ हम bun kabab बनाना स्टार्ट करेंगे, तो इसके लिए हमें तवा चाहिए होगा। इसमें ऑयल डालेंगे टू टेबल स्पून के बराबर और इसको अच्छा सा फैला लेंगे ऑयल को। और इसके बाद ये जो शामी टिक्की हमने तैयार की थी ये हम अंडे में डिप करेंगे और इस तरह से तवे पे डालेंगे और थोड़ा सा हम ऊपर से भी डालेंगे, ठीक है, इस तरह से। तो जिसको अंडे वाला bun kabab पसंद है ना, ये रेसिपी उनके लिए बड़ी मज़ेदार होने वाली है। तो इसमें आपको अंडा ही अंडा मिलने वाला है और ये बहुत ही ज़बरदस्त बनता है। तो दोनों तरफ से बस कलर आने तक हमने इसको फ्राई करना है। आप देखें ये कलर आ गया है और ये दूसरी वाले पे भी कलर ये देखें आ गया है और इसको हम साइड पे रखेंगे दोनों को।
अब इसी तवे पे हम थोड़ा सा मज़ीद ऑयल डालेंगे और ये जो अंडा हमने तैयार किया था सब्ज़ी वाला, ये हम इसमें डालेंगे। दोनों तरफ से कलर आने देंगे, ऑमलेट हमारा तैयार हो जाएगा। अगर आपने ठेले पे ये bun kabab खाया होगा तो आपने देखा होगा कि उनका जो ऑमलेट होता है वो बिल्कुल सादा होता है, प्लेन होता है, लेकिन हमने इसमें थोड़ी सी सब्जियां डाली हैं इसको थोड़ा सा और मज़ेदार बनाने के लिए। और ये इस तरह से ये जो अंडा है हम टिक्की के ऊपर डाल देंगे, इसको साइड पे रखेंगे और दोबारा से हम ऑयल डालेंगे वन टेबल स्पून के बराबर। और जो बाकी का अंडा बच गया था ये सारा का सारा हम यहाँ पे डाल देंगे। और इसके बाद हमें बन चाहिए होंगे जो कि आपको मार्केट से बहुत आराम से मिल जाएंगे। ये बन इसके ऊपर रखेंगे और इसको थोड़ा सा सेक लेंगे, नीचे की साइड से कलर आने देंगे और इसके बाद हम इसको पलट लेंगे। तो ये देखें, ये जी हमारा तैयार हो रहा है लिपटा हुआ bun kabab, जो कि बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनता है। और दूसरा वाला पीस जो है इसको हम नीचे से सेक लेंगे ताकि ये थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए, एक साइड से कलर आ जाएगा। अब हम चीज़ें डालना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे जो हमने हरी चटनी तैयार की थी ये हम इसमें डालेंगे। चटनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं। और ये जो शामी तैयार किया था ये हम इसमें डाल देंगे। इसके बाद ये जो सलाद हमने तैयार किया था ये चला जाएगा और ये जो ऑमलेट तैयार किया था ये इसके ऊपर जाएगा। ऊपर से हम चाट मसाला, चाट मसाला डालना मत भूलिएगा वरना मज़ा नहीं आएगा। और केचप हम इसके ऊपर डाल देंगे। ये देखें जी, मायोनीज़ जाएगा इस तरह से। और इसके बाद ये उठा के हम इसके ऊपर रखेंगे। वैसे तो जो ठेले वाले बनाते हैं इसको मुकम्मल तौर पे लपेट लेते हैं अंडे में, तो लेकिन मैंने इसको ऐसे ही रखा है, ये ऐसे भी बहुत मज़ेदार बनता है। तो इसके बाद हम इसको करेंगे कट, ठीक है, थोड़ा सा सेक लीजिएगा। उसके बाद इसको कट करेंगे और फिर इसको निकालेंगे। और ये हमारा लिपटा शामी टिक्की bun kabab या फिर बर्गर तैयार है। मैंने खाया, मुझे बहुत मज़ेदार लगा, तो सोचा ये रेसिपी आपके साथ भी शेयर की जाए। जिसको अंडा नहीं पसंद वो बग़ैर अंडे के भी बना सकता है, कोई मसले वाली बात नहीं है। आप अंडे के साथ पसंद करते हैं अंडे के साथ बनाएं, बग़ैर अंडे वाला पसंद करते हैं बग़ैर अंडे के बनाएं, क्योंकि bun kabab जो भी हो लगता मज़ेदार है। मैं आपको अंदर से दिखा देती हूँ ये कितना मज़ेदार है। जिसको anday wala burger पसंद है तो ये रेसिपी आज ही बना डालें। अगर शामी नहीं भी बने ना तो घर में जो भी kabab बने उसको निकालें, फ्राई करें और ये रेसिपी ट्राई करें। तो बस मैं यही कहूँगी कि इसको एक दफ़ा बनाइएगा ज़रूर, क्योंकि ये बहुत मज़ेदार बनते हैं। और मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये आपके bun kabab कैसे बने।